तो cryptocurrency मार्केट में काफ़ी सारी कैटेगरीज हैं और अगर आपको किसी भी कैटेगरी में पैसा कमाना है, अच्छा पैसा कमाना है, तो आपको वहाँ पे जल्दी एक्टिव होना पड़ेगा। जब सब लोग वहाँ पे ध्यान दे रहे हैं तो वो आपका सही टाइम नहीं है उस कैटेगरी पे ध्यान देने का। और जनरली क्या होता है, कोई भी कैटेगरी अगर आप देखोगे तो आप कभी भी नोटिस कर लेना, जब वो कैटेगरी पंप होने लगती है उससे पहले ऐसा लग रहा होता है कि वो बिल्कुल ही डेड है। सो यहाँ पे हम बात करेंगे एक ऐसी कैटेगरी की जो इस बुल रन में तो अभी तक डेड ही परफॉर्म कर रही है, जो कि है एक gaming coin category. Game fi भी बोल सकते हैं, मेटावर्स भी बोल सकते हैं, right. But game fi category ने लास्ट बुल रन में काफ़ी अच्छे गेन दिए थे। अगर आप देखेंगे एक टॉप लीडर कॉइन को, ऐसे काफ़ी सारे कॉइन थे, हम सिर्फ बात करेंगे एक ही कॉइन की, एक्सी इन्फिनिटी की, जिसने यहाँ पे थाउजेंड एक्स का रिटर्न दिया। बट इस बुल रन में ऐसा नहीं हो पा रहा। बट यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इनसाइडर न्यूज़ है आपके लिए, मैं आपको दिखाता हूँ आज, ठीक है। बिल गेट्स से रिलेटेड न्यूज़ है, ठीक है। यहाँ पे तीन ऑल्ट कॉइन को मैं डिस्कस करूँगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि तीन ही ऑल्ट कॉइन पे मैटर होगा, ठीक है। ये जो न्यूज़ है ये काफ़ी सारे ऑल्ट कॉइन्स को इम्पैक्ट कर सकती है, पूरी कैटेगरी को, पूरी गेमिंग कैटेगरी को इम्पैक्ट कर सकती है। बट मैं अगर बहुत सारे कॉइन आपको एक वीडियो में बताऊंगा तो आपको नॉलेज तो मिलेगी नहीं, ठीक है। सो यहाँ पे बात करेंगे how the last bull run gaming is dead, new era of blockchain gaming. एक इनसाइडर न्यूज़ बताऊंगा आपको, लोग अभी से इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है। आने वाले टाइम में जब ये न्यूज़ कंफर्म हो जाएगी, मार्केट में आ जाएगी, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पंप्स आपको गेमिंग कॉइन में दिखेंगे, बट तब तक थोड़ा लेट हो चुका होगा। अगर आप पहले से ध्यान देते हो तो आप यहाँ पे फिर भी पैसा कमा पाओगे, ठीक है। सो, जब आप देखते हो गेमिंग को, एआई को, मीम्स को, सबका बेस क्या है? ब्लॉकचेन। तो हम ब्लॉकचेन कॉइन्स की बात करेंगे, तीन ब्लॉकचेन कॉइन की बात करेंगे जो गेमिंग से रिलेटेड है। एक रिस्की है, एक सुपर रिस्की है, एक बिग ब्लू चिप कॉइन है जो सेफ है। यहाँ पे चार्ट्स एंड लेवल्स मैं आपको बताऊंगा। आपको इस वीडियो को लर्निंग के लिए, एनालाइजिंग के लिए यूज़ करना है, ठीक है, because आपको कॉल से पैसा नहीं बनेगा, आप कुछ भी कर लेना, ठीक है। अगर आप crypto में नए हो या फिर पुराने हो और नए की तरह ही बैठे हुए हो तो भाई थोड़ा सा घिसना पड़ेगा अपने आप को, तभी पैसा बनेगा, वरना फिर आपको पता ही है क्या हो रहा है इतने टाइम से, राइट। सो आपको थोड़ा सा सीखने की ज़रूरत है यहाँ पे, और सिखाने के लिए हम वीडियो बनाते हैं आपको। तो आज की वीडियो का लाइक टारगेट है वन थाउजेंड लाइक्स का। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। ऐसा और कंटेंट और डेटा मैं आपके लिए लाता रहूँगा और डिटेल एनालिसिस सब चीज़ों की रीजनिंग के साथ। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, अगर आपको लगता है कि ऐसा कंटेंट आपको डेली बेसिस पे चाहिए तो। यहाँ पे साथ ही साथ नीचे दिया है Twitter का लिंक। Twitter पे आने वाले टाइम में काफ़ी सारे चार्ट्स मैं शेयर करूँगा, मैंने पहले ही बोला है सारे चार्ट्स मैं शेयर नहीं कर सकता आपको यूट्यूब पे आगे, बट Twitter पे मुझे शेयर करना बहुत पसंद है। तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में अपना व्यू, काफ़ी सारी न्यूज़ के बारे में अपना व्यू मैं देता हूँ और चार्ट्स देता हूँ, एज सिंपल एज that, ठीक है। तो नीचे जाके आप Twitter के लिंक पे फॉलो कर सकते हैं। अब पुराने जो ऑल्ट सीजन में हमने देखा था, पुराने बुल रन में देखा था, Axie Infinity was a successful game, but मेरे हिसाब से अब Axie Infinity is a dead coin. क्यों डेड कॉइन है या डेड प्रोजेक्ट क्यों है? क्योंकि ये जो गेम है इसको खेलने में कोई मज़ा नहीं आ रहा, ठीक है। लास्ट बुल रन में वो it was just the start of blockchain gaming, ठीक है ना।
एंड ब्लॉकचेन गेमिंग जो है वो crypto का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बनने वाला है। crypto का असली यूज़ केस अगर देखा जाए तो ब्लॉकचेन में ही सबसे ज़्यादा हो, मतलब गेमिंग में ही सबसे ज़्यादा हो सकता है। मैं बताऊंगा आपको किस तरीके से, ठीक है। सो यहाँ पे अब आज की डेट में अगर आपको मैं बोलूँ भाई एक्सी इन्फिनिटी खेल ले जाके, खेलोगे आप? आप कितने ही बड़े गेमर हो, आपके पास कितने खाली टाइम हो, एक्सी इन्फिनिटी नहीं खेलोगे, क्योंकि एक तो बोरिंग, ऊपर से कमाई नहीं। तो पिछली बार जो बुलरन आया था it was all about hype, it was all about earning कि भाई कमाई कहाँ हो रही है, लोग खेल रहे थे, है ना। कमाई हो गई बंद, वो तो ऑब्वियस ही बात है, एक टाइम तक ही चलेगी, उसके बाद बंद हो गई कमाई, ज़्यादा कमाई कुछ होती नहीं है, कुछ भी नहीं होती, इनफैक्ट लॉस ही होता होगा खेल के। तो टाइम भी वेस्ट हो रहा है और मज़ा भी नहीं आ रहा। बट असली तरीके से अगर आप देखोगे तो मज़ा क्या आता है गेम खेलने में, कॉल ऑफ ड्यूटी जैसी गेम खेलने में, बी जी एम आई जैसी गेम्स खेलने में, या फिर आप बोलोगे कैंडी क्रश जैसी भी गेम खेलने में लोगों को मज़ा आता है। तो आने वाले टाइम में अब धीरे धीरे ऐसी गेम्स आने लग गई हैं जो कि कॉल ऑफ ड्यूटी जैसी हैं, जो कि बी जी एम आई जैसी हैं, जो कि कैंडी क्रश जैसी हैं। बट आगे जाके ये नहीं होगा कि ये गेम कॉल ऑफ ड्यूटी को आ, मैं बोलूँगा कि पीछे कर देगी, बट ये ज़रूर हो सकता है आने वाले टाइम में कि call of duty blockchain integrate कर दे, क्योंकि इस चीज़ की नीड है। क्यों नीड है? यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये स्किन्स दिखा रही हैं गन्स की, right. So this is all paid, you have to pay for it. And आप यहाँ पे पे कर रहे हो हज़ारों रुपए, हज़ारों डॉलर, लोग तो लाखों रुपए यहाँ पे खर्च देते हैं गेमिंग के अंदर, और फिर उसकी ओनरशिप आपके पास नहीं है, it's in just in the game, ठीक है। आपकी गेम डिलीट हुई, आपका आईडी डिलीट हुआ, your assets are gone. So आप ओन नहीं करते, पर ब्लॉकचेन पे इस चीज़ को इस तरीके से एन एफ टी फॉर्म में लाया जा सकता है जैसे कि आप इसे ओन करो। सो, इस वजह से मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में गेमिंग इंडस्ट्री में ब्लॉकचेन का इंटीग्रेशन जल्दी ही होने वाला है। यहाँ पे एक न्यूज़ और है हमारे पास, बहुत पहले डिस्कस करी थी हमने। यहाँ पे अगर आप देखोगे यूनिटी एसेट स्टोर को, यूनिटी के ऊपर काफ़ी सारी गेम्स बनी है और यहाँ पे इन्होंने वेब थ्री इंजन को ला दिया है। अब मैं बात करता हूँ उस गेमिंग न्यूज़ की जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हमारे एक प्राइवेट सर्कल मेंबर है, उन्होंने यहाँ पे हमें बताया कि उनकी कंपनी कुछ फीचर डेवलप करती है, ये ऑब्वियसली डेवलप करते डेवलपर है एंड एक्सबॉक्स के लिए, and they are integrating cryptocurrency. और इनको मेल आया है एक्सबॉक्स की तरफ से जो कि माइक्रोसॉफ्ट का प्रोजेक्ट है, और यहाँ पे बिल गेट्स इसे ओन करते हैं। This is a big big news. अब जब बात आती है गेमिंग की तो बहुत सारे कॉइन्स को फ़ायदा हो सकता है, बट हम आज तीन ही कॉइन्स डिस्कस करेंगे। बहुत सारे कॉइन्स आने वाले टाइम में मैं आपके लिए डिस्कस करूंगा। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं यार आप कॉइन की वीडियो बनाते हो, हम नहीं खरीद पाते हैं क्योंकि हमने ऑलरेडी बहुत कुछ खरीद रखा है। हर चीज़ खरीदना ज़रूरी नहीं होती, बट नॉलेज रखना मार्केट के बारे में बहुत ज़रूरी है। सो तीन ब्लॉकचेन्स पे मेरा काफ़ी ज़्यादा ध्यान है, ठीक है। तो पहले बात करते हैं ब्लॉकचेन्स की। सबसे पहली ब्लॉकचेन है Sui, five point four billion dollar, बहुत ज़्यादा हाई हाई हाइप में थी थोड़ा टाइम पहले तक। अब यहाँ पे हाइप लो है और रिस्क भी लो है। Five point four billion dollar की मार्केट कैप है तो हंड्रेड एक्स तो दे नहीं सकती आपको, बट यहाँ पे मेरी पोजीशन बड़ी है और मेरी पोजीशन यहाँ इस करंट प्राइस पे नहीं है, नीचे से है। मायरिया की बात करेंगे तो फोर्टी एट मिलियन डॉलर पे हाई रिस्क कॉइन है और स्मॉल बैग है मेरे पास, ठीक है। सागा की बात करेंगे तो one eighty one million market cap पे मिड रिस्क कॉइन मैं इसको मानता हूँ और मिड ही मेरा बैग है इसमें। मिड बैग नहीं था, ये स्मॉल बैग था, मैंने इसकी स्टेकिंग करी थी, मैंने पास्ट में भी बताया था। अब स्टेकिंग करने का फ़ायदा है नहीं, पास्ट में जिन लोगों ने मेरे साथ करी थी उनको फ़ायदा हुआ होगा।
तो जो रिवॉर्ड आता गया सागा से, उसकी वजह से यहाँ पे हमारा जो बैग साइज़ है वो बिग हो गया, ठीक है, या मिड हो गया हम बोल सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी आप गेमिंग की तरफ जाओगे सबसे ईजी बेट क्या रहेगी। देखो बहुत सारे अलग अलग नैरेटिव्स हैं, बहुत सारे अलग अलग कैटेगरीज हैं, जैसे कि ब्लॉकचेन है, जैसे कि गेमिंग स्टूडियोज़ हैं, एन एफ टी स्टूडियोज़ हैं, या फिर आप बोल सकते हो गेम कॉइन्स हैं जो स्पेसिफिक गेम के कॉइन्स हैं, राइट। बट सबसे ईजी कहाँ पे है पैसा कमाना, सबसे रिस्क फ्री और सबसे ईजी यहाँ पे होगा ब्लॉकचेन्स में। अब जब बात आती है, एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, जहाँ पे भी आपको दिखे ना हाई रिस्क, हाई रिस्क में लो इन्वेस्टमेंट करी जाती है। लोग यही सबसे बड़ी गलती करते हैं कि उनके पोर्टफोलियो के मेजर पार्ट में छोटे छोटे कॉइन होते हैं और जब तक वो परफॉर्म नहीं करते, देखो करते हैं ये कॉइन्स परफॉर्म, बट बिल्कुल एंड में जाके एकदम से भागते हैं, तो आप परेशान हो जाओगे, राइट। आपके पास श्योर शॉट चीज़ ज़्यादा होनी चाहिए और फिर रिस्क टू रिवॉर्ड जिसमें ज़्यादा हाई रिस्क है और हाई रिवॉर्ड है वो आप बिल्कुल रख सकते हो, बट छोटे साइज़ पर रखना चाहिए। बहुत सारे लोग पूछते हैं ये सारे कॉइन ले कहाँ पे, सो नीचे दिया गया है डिस्क्रिप्शन में BingX का लिंक। मैं ऐसे सारे ही कॉइन्स BingX पे लेता हूँ, होल्ड नहीं करता हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ। आपको एक्सचेंजेस पे आना ही पड़ेगा just for trading, just for buying, and उसके बाद अपने वॉलेट्स में शिफ्ट कर सकते हो। तो आई यूज़ BingX। अगर आपका BingX पे अकाउंट है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो नीचे दिए गए लिंक से आप BingX पे अकाउंट बना सकते हो एंड यहाँ पे चांसेस है कि आपको कुछ एयर ड्रॉप मिल जाए। तो BingX का लिंक ऑफिशियल नीचे डिस्क्रिप्शन में है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। इनका एक्सचेंज अभी हैक भी हुआ था, राइट, बट इन्होंने हैक पूरा रिकवर कर दिया, सबके पैसे दे दिए, विड्रॉल इनका ऑन है। बट आपको मैं एक चीज़ बता दूँ दोस्त कि एक्सचेंजेस पे लॉन्ग टर्म होल्ड नहीं करते, है ना, आते हैं ट्रेडिंग करते हैं कुछ पार्ट्स है और वो फिर निकाल लेते हैं, चाहे कोई भी एक्सचेंज हो, चाहे बाइनेंस हो, बाइबिट हो, या फिर आपका कोई इंडियन एक्सचेंज हो आप जो यूज़ करते हैं। मैं BingX use करता हूँ ऐसे स्मॉल कैप्स के लिए। सबसे पहले चार्ट पे चलेंगे सुई पे। सुई का चार्ट बहुत ज़्यादा सिंपल है, ठीक है, बहुत ज़्यादा हाइप में था अभी थोड़े टाइम पहले तक, बहुत ज़्यादा लोग इससे खुश थे कि भाई सुई सुई सुई। और यहाँ पे मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, जब किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा हाइप हो जाती है तो उस चीज़ पे आपका ध्यान कम होना चाहिए, क्योंकि रिट्रेसमेंट आएगी। जब सारे ही लोग पैसा लगा रहे होंगे तो मार्केट ऐसा प्ले आउट करेगी जैसा आपने सोचा नहीं होगा। सो यहाँ पे हम एक चीज़ देखने की कोशिश करेंगे कि क्या वैल्यू बाइंग जोन बनेगा और क्या ब्रेकआउट पॉइंट बनेगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे बीच बीच में यहाँ पे नहीं लेना चाहेंगे सुई को, ठीक है, क्यों नहीं लेना चाहेंगे, ठीक है। सुई अब बोलेगा कोई गेमिंग कॉइन नहीं है, भाई सुई अपना गेमिंग डिवाइस निकाल रहा है। सुई ने जब लॉन्च किया था तो ये बोला था कि हम एक गेमिंग ब्लॉकचेन की तरह लॉन्च कर रहे हैं एंड सुई की डिमांड भी बहुत है, इनका टी वी एल भी ग्रो हो रहा है, इनके पास डेवलपर भी बहुत है, मूव लैंग्वेज पर बना हुआ है। इसका फ़ायदा आगे एप्टोस को भी होगा, एप्टोस भी मैं यहाँ पे डिस्कस कर सकता हूँ, but I am discussing Sui because अब यहाँ पे सुई की हाइप हो गई है कम। सो अब मुझे अगर यहाँ पे मैं पर्सनली बताऊँ, मैं तो लूँगा नहीं एंट्री भाई, ठीक है, ट्रेड ज़रूर ले सकता हूँ, एंट्री नहीं लूँगा। एंट्री मेरी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से हो रखी है। तो यहाँ पे पहले मैं देखूंगा ब्रेकआउट पॉइंट। तो मैंने आपको कई वीडियोस में एक चीज़ समझाई है, जो लोग पुराने जुड़े हुए हैं उनको तो पता है, ठीक है। सो ये होगा ब्रेकआउट पॉइंट, इसको मैं आपके लिए मार्क कर लेता हूँ, ब्रेकआउट पॉइंट क्यों है ये? क्योंकि लास्ट हाई था, ऑल टाइम हाई था। अब मैंने आपको कई बार समझाया मार्केट कैसे काम करती है, सबको पता था ये ऑल टाइम हाई है। सो सब ने यहाँ पे बात करी कि सुई तो प्राइस डिस्कवरी रेंज में जा रहा है। मार्केट ने क्या किया, डिविएशन प्ले करी आपके साथ और आपको यहाँ पे ट्रैप कर दिया। क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसा करते हैं, मैंने कई बार समझाया आपको, support, resistance, indicators, whatever you use, whatever you use, आपको हमेशा ट्रैप करा जाएगा दोस्त, आपको हमेशा ट्रैप करा जाएगा। तो ट्रैप मत होइए। सो यहाँ पे ब्रेकआउट पॉइंट अगर देखें तो two point zero eight dollars पे है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पे लास्ट स्विंग लो कहाँ था, यहाँ पे था ये लास्ट स्विंग लो, ठीक है। इस लास्ट स्विंग, अब मेरे को बाइंग करनी है तो मैं सपोर्ट ढूंढूंगा, सपोर्ट मैं यूज़ करता हूँ फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स। सो मेरे हिसाब से ये एक वैल्यू बाइंग जोन है, काफ़ी बड़ा डीप जोन है। सो इस डीप जोन में आप स्प्रेड करके ऑर्डर लगा सकते हो। ओवरनाइट आपके फिल हो गए तो हुए, क्योंकि कल आ रहा है इलेक्शन का रिजल्ट, तो कुछ वॉलेटिलिटी तो मार्केट में रहेगी। इसको मार्क करके चल देते हैं, ठीक है। अब वैल्यू बाइंग जोन में कई बार आ जाती है चीज़ें, कई बार नहीं आती। नहीं आई तो क्या हुआ, कोई दिक्कत नहीं है भाई, है ना। नहीं आई तो हम क्या करेंगे फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, हम ब्रेकआउट ले लेंगे। सो ब्रेकआउट आपको कैसे लेना है, डेली की कैंडल आपको एक क्लोजिंग चाहिए और आपका स्टॉप लॉस भी यहीं पे होना चाहिए, ताकि अगर ये दोबारा से फेल कर जाए तो आप स्टक ना हो, ठीक है। इसके ऊपर सस्टेन करना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पे अगर आप एक चीज़ देखोगे, अगर मैं थोड़ा जूम इन करूँ, ठीक है, ये तो मैंने लास्ट हाई से आपको कंपेयर करके दिखाया था। अगर आप एक चीज़ देखते हो यहाँ पे, सो यहाँ पे higher highs and higher lows को अगर आप देखते हो तो बहुत ईजिली आपको एक चीज़ दिख रही है कि लास्ट हाई कहाँ पे था, ठीक है, लास्ट हाई यहाँ पे था, राइट, ये था हाई। सो इस हाई के ऊपर जा रहे हैं तो ऑटोमेटिकली एक हायर हाई बनने लग जाएगा एंड यहाँ पे ट्रेंड चेंज हो जाएगा। तो ये ब्रेकआउट भी बता दिया, वैल्यू बाइंग जोन भी बता दिया। गेमिंग कैटेगरी पे थोड़ा सा ध्यान देना, आने वाले टाइम में ये भी आपको पंप होती दिखेगी। किसी का ध्यान नहीं है, रिस्क ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, बट मेरा क्या प्लान है गेमिंग के लिए, मैं अगर गेमिंग में करूँगा तो भाई मैं तो ट्रेंड आइडेंटिफाई करता हूँ, पूरा दिन देता हूँ चार्ट को, राइट। सो जो बंदा पूरा दिन नहीं देता उसके लिए तो यही स्ट्रैटेजी हो सकती है कि वैल्यू बाइंग जोन में ऑर्डर लगा के रखो and then you can buy it. अब कई सारे लोग बोलेंगे सुई यहाँ नहीं आ सकता, सुई बिल्कुल आ सकता है, यहाँ पे क्यों नहीं आ सकता? It's just a forty eight percent dump, forty five percent dump, and obviously अगर मार्केट यहाँ से बुलिश हो गई तो फिर आपको ब्रेकआउट पॉइंट काम आएगा। तो यहाँ पे मैं आपको अनबाइस्ड रिसर्च देने आया हूँ ताकि आप पैसा बना पाओ। So this is your value buying zone, I should market for you. यहाँ पे स्प्रेड में ऑर्डर लगाओगे। मेरा तो प्लान यही है सुई को लेके, और मैं इसमें वैसे भी आपको तो नहीं करूँगा सजेस्ट, बट मैं इसमें लीवरेज ट्रेड लूँगा क्योंकि मेरे पास सुई है ऑलरेडी फ्री बैग, राइट। दो बार तीन बार हमने कर रखा है फ्री बैग इसका, वो मैं होल्ड कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, और मेरे को सुई में अब ज़्यादा कोई खरीदने में इंटरेस्ट नहीं है, बट पैसा बनाने के लिए सुई को मैं यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। तो ये आपको दिख रहा है कि ट्रेंड जो है, जो स्ट्रक्चर है वो यहाँ चेंज होगा, और मैं यहाँ पे वैल्यू बाइंग जोन है, यहीं पे ध्यान दूंगा, मैं नहीं दूंगा कहीं और ध्यान। उसके बाद बात करेंगे मायरिया की। एक हमारे भाई हैं कोई, बड़े दिन से कमेंट कर रहे हैं मायरिया के ऊपर वीडियो बनाओ वीडियो बनाओ। भाई ये लो आगे तुम्हारी वीडियो। अड़तालीस मिलियन मार्केट कैप पे बहुत छोटा कॉइन है, ठीक है, एक बार बहुत अच्छी रैली दे चुका है इसी लेवल से, राइट। बट अब आपको एक चीज़ देखनी है, मैं आपको यहाँ पे वैल्यू बाइंग जोन यहाँ पे नहीं है भाई, ठीक है, या तो है यहाँ पे बॉटम इस एरिया में पॉइंट ज़ीरो वन पे, या तो फिर यहाँ पे एक हायर हाई हमें चाहिए तो वो थोड़ा सा ऊपर ही मिलेगा, मेरे को लगता है यहाँ पे मिलेगा आपको, ठीक है ना। यहाँ पे इस पॉइंट के बाद ये चेंज होता रहता है टाइम टू टाइम, तो ब्रेकआउट पॉइंट मैं मार्क करूँगा यहाँ पे मायरिया का। मायरिया में आपको ब्रेकआउट मिले तो ही आपको ट्रेड लेना चाहिए। मैं तो इसी तरीके से लो कैप्स को ट्रेड कर रहा हूँ। मेरा गोल क्या रहता है लो कैप में ट्रेड करने का, ठीक है भाई, कॉइन लिया फॉर एग्जांपल, यहाँ पे मुझे एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट मिला, क्लोजिंग मिली, मैंने ट्रेड लिया, मुझे दिख रहा है ये रेजिस्टेंस है, पचासी परसेंट तक की रेजिस्टेंस मुझे दिख रही है। इस पचासी परसेंट गेन को यूज़ करके मैं अपना बैग यहाँ पे फ्री करूँगा and I will just move on, ठीक है। अब लास्ट कॉइन की बात करेंगे तो सागा है। सागा जब यहाँ पे था तो मैंने आपको बताया था you should wait, last video जो सागा पे थी आप देख सकते हो। एल्स what will happen मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। एल्स यहाँ पे हमने बात करी थी गोल्डन पॉकेट की, इसको रिस्पेक्ट नहीं किया इसने, सागा ने इसको रिस्पेक्ट नहीं किया। उसके बाद मैंने आपको ये ट्रेंड लाइन भी बताई थी, मैंने बताया था यहाँ पे टैप होना पॉसिबल है, ऑलमोस्ट टैप हो गई। सो अगर आप अब देखते हो बिल्कुल ही स्विंग लो से जो बॉटम था और अभी जो करंट हाई था उसका देखते हो तो एक गोल्डन पॉकेट के जस्ट नीचे ही है। सो यहाँ पे अगर सागा का ब्रेकआउट मैं देखूँ तो मुझे दिखता है इस पॉइंट पे डेली में, ठीक है, इस पॉइंट पे सागा को स्टेक करने का अब आपके पास मौका नहीं है दोस्त, सॉरी टू से that. थोड़ा सा महंगा ज़रूर हो गया यहाँ पे जहाँ पे मैंने आपको ब्रेकआउट पॉइंट बताया, but this is the breakout point. अब आपने वीडियो देखी एंड तक, आपने कुछ चीज़ें सीखी, आपको मैंने फिब यूज़ करके दिखाया, आपको मैंने सुई का बहुत अच्छा लेवल बताया, ब्रेकआउट का भी वैल्यू बाइंग जोन भी, इसको अगर ध्यान में रखोगे तो पैसा आपका बनेगा ही बनेगा, राइट। कल इलेक्शन है तो बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा उन सब चीज़ों पर, बट यहाँ पे गेमिंग कॉइन्स की कैटेगरी को आप पूरा स्कैन कर सकते हो। नीचे दिया गया है टेलीग्राम का लिंक, वहाँ पे पूरी कैटेगरी की मैंने अपनी वॉच लिस्ट शेयर करी। अगर आज वीडियो पंद्रह सौ लाइक होंगे दोबारा दोबारा कर दूंगा, ठीक है। सो अब एक चीज़ और, मैंने बोला मायरिया, मैंने बोला सुई, मैंने बोला आपके सामने यहाँ पे सागा, तीन ब्लॉकचेन्स मैंने आपको बताई, बट तीन ही ब्लॉकचेन्स नहीं है यहाँ पे। आप जाइए टॉप गेमिंग कॉइन्स कैटेगरी में, आप सर्च करिए top gaming coins by market cap, आपको यहाँ पे कॉइन गेको का लिंक मिलेगा, खोलिए उसे। बहुत सारी ब्लॉकचेन है, बहुत सारे कॉइन्स है, बहुत सारी ब्लॉकचेन है, राइट। सो आप यहाँ पे ध्यान दे सकते हो, ठीक है, जहाँ इतनी सारी ब्लॉकचेन्स है आप यहाँ पे ध्यान दे सकते हो इम्यूटेबल भी, या आप किसी और ब्लॉकचेन पे ध्यान दे सक देना चाहते हो तो उस पर भी दे सकते हो दोस्त। सो मैंने आपको तीन बताई ताकि मैं आपको डेटा दे पाऊँ, लेवल्स दे पाऊँ, समझा पाऊँ। जैसे जाई एक ऐसी ब्लॉकचेन है जिस पे काफ़ी ज़्यादा लोगों का इंटरेस्ट था, एंड जाई काफ़ी टाइम से रेंज कर रहा है। देखो जाई का ये ऐसा वाला जो चार्ट होता है ना मेरे भाई, ये बियर मार्केट नहीं चल रही है ना। सो यहाँ से जब ये भागेगा तो काफ़ी भाग जाएगा। तो ऐसे कॉइन्स पे ध्यान रखो। मैंने पास में भी गेमिंग कॉइन्स के ऊपर स्ट्रैटेजी बनाई है। ये न्यूज़ मुझे आपको बताना ज़रूरी लग रहा था कि मुझे आपको बतानी चाहिए कि ऐसे ऐसे डेवलपर्स को मेल आ रहा है regarding blockchain gaming. This is gonna be very very huge. Generally लोग बात करते हैं जब चीज़ें पंप हो जाती हैं, ऐसा आपने देखा होगा डोज में। डोज पे मैंने आपको दो वीडियोस दी, दोनों वीडियो में आपको लेवल बताए। अब आपने अगर पास वीडियो मेरी देखी है, नहीं देखी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो देख ही लोगे दोस्त। मैंने आपको डोज पे भी वैल्यू बाइंग जोन दिए थे, दिखाता हूँ आपको, ठीक है। ये देखो वैल्यू बाइंग जोन से हो रहा है पंप, और ब्रेकआउट, बुल ब्रेकआउट भी दिया था, है ना। और उससे पहले जो वीडियो बनाई थी हमने ट्वेल्व सेंट्स पे बनाई थी डोज की, समवॉट अराउंड here. सो यहाँ से भी अच्छा खासा ब्रेकआउट मिला था। तो आपको जनरली लोग ऐसी रैलीज के बाद देंगे डेटा, मेरा कोशिश रहेगी कि आपको पहले दूँ। आने वाले टाइम में हम बहुत सारे लो कैप्स, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़, बहुत सारे ब्रेकआउट्स डिस्कस करेंगे, बट जब सही समय होगा। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, कुछ सीखा आपने तो बहुत अच्छा लगा। एंड जो भी मैं आपको वीडियो में बताता हूँ उसको जाके बैक टेस्ट किया करो, तो ही आपकी नॉलेज ग्रो होगी। आपकी नॉलेज ग्रो होगी तो असली पैसा जो होता है ना वो स्किल से बनता है, कॉल से बनता होता तो फिर बात ही खत्म हो जाती। ठीक है, तो मिलते हैं दोबारा, सी you again. Video को कर देना लाइक, अगली वीडियो में मिलेंगे, इंटरेस्टिंग वीडियोस रहेंगी, ऑल्ट कॉइन्स आपके लिए कवर करेंगे, bitcoin आपके लिए कवर करेंगे, स्ट्रैटेजीज कवर करेंगे, आपको टेक्निकल एनालिसिस भी सिखाएंगे इस चैनल पे। तो मिलते हैं दोबारा, see you again, take care.